नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है तीन अक्टूबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जातीय जनगणना की रिपोर्ट पर आज होगी सर्वदलीय बैठक। सफल उद्यमियों को देगी बिहार सरकार 20 लाख का लोन। राज्य के सभी जिला अस्पतालों में अब तैयार होंगे स्पेशलिस्ट डॉक्टर। राज्य के सभी प्लस टू स्कूलों में बहाल होंगे कृषि विषय के शिक्षक। विश्व कप 2023 से पहले आईसीसी ने बदला नियम। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Coal India में निकली 560 पदों पर भर्ती। Coal India लिमिटेड के द्वारा मैनेजमेंट ट्रेनी के 560 पदों पर भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वे लोग जो इसके लिए आवेदन करने के इच्छुक हैं वह आधिकारिक वेबसाइट Coal India dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 12 अक्टूबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार को माइनिंग पद के लिए उम्मीदवार को मान्यता प्राप्त संस्थान या यूनिवर्सिटी से न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ माइनिंग इंजीनियरिंग किया होना अनिवार्य है और साथ ही जियोलॉजी पद के लिए उम्मीदवार को न्यूनतम 60 प्रतिशत अंकों के साथ अप्लाइड जियोलॉजी या जियो फिजिक्स या अप्लाइड जियो फिजिक्स में एमएससी डिग्री या एमटेक डिग्री होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए उम्मीदवार जारी की गई अधिसूचना को देख सकते हैं। जातीय जनगणना की रिपोर्ट पर आज होगी सर्वदलीय बैठक। जातीय गणना की रिपोर्ट जारी होने के बाद आज यानी कि मंगलवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। बता दें कि इस बात की जानकारी खुद सीएम नीतीश के द्वारा बीते दिन मीडिया से बातचीत करते हुए दी गई। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार आज अधिकारियों के द्वारा सभी दलों के लोगों के सामने जातीय गणना से संबंधित आंकड़ों का प्रेजेंटेशन दिया जाएगा। उन्होंने कहा था कि अभी क्या कदम उठाया जाएगा इस पर कुछ नहीं बोला जा सकता। पहले सर्वदलीय बैठक बुलाकर राज्य सरकार के अधिकारी के द्वारा दिए गए प्रेजेंटेशन के आधार पर ही आगे की कोई फैसला लिया जाएगा। सबसे पहले वे सभी दलों की राय जानेंगे और फिर कोई फैसला लेंगे। इसके साथ उन्होंने केंद्र सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि वो लोग कुछ कर रहा है, उन लोगों को क्या आइडिया है, क्यों नहीं पूरे देश में जातीय जनगणना करा रहे हैं, पूरे देश में अति पिछड़ों को अलग से आरक्षण क्यों नहीं दिया जा रहा, एससी एसटी के लिए कुछ नहीं किया गया है। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार तो मुसलमानों की विरोधी है। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे सुल्तान पैलेस के बारे में। सुल्तान पैलेस patna शहर के वीरचंद पटेल मार्ग पर स्थित है, जो कि प्रख्यात वकील और न्यायाधीश सर सुल्तान अहमद का घर हुआ करता था। इस महल को अली जान नामक व्यक्ति द्वारा रूपांकित किया गया था। यह मीनारों, ऊंचे गुंबदों और असंख्य मेहराबों के साथ इस्लामी वास्तुकला का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। सुल्तान पैलेस को दो भागों में बांटा गया है, जिसमें एक भाग पुरुषों के लिए, दूसरा भाग महिलाओं के लिए संरक्षित किया गया है। इस महल का सबसे बेहतरीन इसका छत है, जिसके सजावट में सोने की पाउडर का इस्तेमाल किया गया है।
यह एक आलीशान महल है जिसकी खूबसूरती बस देखते ही बनती है। इसे 10 एकड़ के पार्सल पर बनाया गया था। 3 लाख की लागत से इसे पूरा करने में 2 साल लगे। इसे अली जान ने डिजाइन किया था। सफेद संगमरमर व्यापक रूप से फैला हुआ है। इसे इस्लामी शैली में बनाया गया था, जिसके केंद्र में एक ऊंचा गुंबददार टावर, कोनों पर गुंबददार मंडप, मीनारे और सामने के हिस्से में बहुपत्तियों वाले मेहराब थे। सफल उद्यमियों को देगी बिहार सरकार 20 लाख का लोन। उद्योग विभाग के अपर मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार अब बिहार सरकार के द्वारा मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के सफल उद्यमियों को Bihar state credit and investment corporation के तहत 20 लाख रुपए तक का लोन मुहैया कराया जाएगा। बता दें कि उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार इस संबंध में आवेदन के लिए विस्तृत जानकारी जल्द ही जारी कर दी जाएगी, जिसके बाद उद्यमी CA report, turnover, GST return, account statement आदि देकर portal H T T P S colon slash slash Udyami dot Bihar dot G O V dot in पर अपना आवेदन कर सकेंगे और साथ ही इससे जुड़ी बाकी जानकारी भी हासिल कर सकेंगे। बता दें कि अगर आप भी इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपके पास आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र, Aadhaar card, PAN card, current bank account detail होना आवश्यक है। राज्य के सभी जिला अस्पतालों में अब तैयार होंगे specialist doctor. National board of examination for medical sciences के द्वारा कई जिला अस्पतालों और सरकारी स्वास्थ्य संस्थानों का निरीक्षण किया गया है ताकि वहां डीईएनबी कोर्स की पढ़ाई शुरू की जा सके, जिससे कि अब राज्य के सभी जिला अस्पतालों और मेडिकल कॉलेज अस्पतालों में विशेषज्ञ डॉक्टर तैयार होंगे। मालूम हो कि national board of examination for medical sciences के द्वारा राज्य के कुल सत्ताईस अस्पतालों को चिन्हित किया गया है। बता दें कि यह डिग्री तीन साल और दो साल की होती है और इसे पीजी के समकक्ष माना जाता है। जिन जिलों में इस कोर्स की शुरुआत की जाने वाली है उनमें kishanganj, katihar, khagaria, siwan, छपरा, गोपालगंज, saran, औरंगाबाद, कोइलवर मानसिक अस्पताल शामिल है। ऐसे में उम्मीद है कि जल्द ही कोर्स शुरू करने की अनुमति मिल जाएगी। आज से patna और राजगीर के बीच चलेगी स्पेशल ट्रेन। पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार यात्रियों की सुविधा को देखते हुए आज यानी कि 3 अक्टूबर से patna और राजगीर के बीच स्पेशल ट्रेन का परिचालन किया जाएगा, जिसमें गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच शून्य patna राजगीर स्पेशल ट्रेन आज से प्रतिदिन अगले आदेश तक patna से सुबह नौ बीस बजे खुलेगी और दोपहर बारह बीस बजे राजगीर पहुंचेगी। वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार नौ राजगीर patna स्पेशल ट्रेन आज से अगले आदेश तक प्रतिदिन राजगीर से दोपहर तीन दस बजे खुलेगी और patna जंक्शन शाम छह बीस बजे पहुंचेगी। इस बारे में मुख्य जनसंपर्क अधिकारी के द्वारा बताया गया कि इस स्पेशल ट्रेन में द्वितीय वातानुकूलित श्रेणी का एक कोच, तृतीय वातानुकूलित श्रेणी का तीन कोच, शयनयान श्रेणी के सात कोच और साधारण श्रेणी के सात कोच होंगे, जिससे यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखकर शुरू किया गया है।
घरेलू बिजली उपभोक्ता मामले में बिहार तीसरे पायदान पर। केंद्र सरकार के द्वारा जारी की गई एक रिपोर्ट के अनुसार घरेलू बिजली उपभोक्ताओं के मामले में बिहार देश के 90 फीसदी के साथ तीसरे पायदान पर आ गया है। वहीं इस लिस्ट में पहले पायदान पर तिरानवे फीसदी के साथ असम और दूसरे पायदान पर बिरानवे दशमलव छह फीसदी के साथ झारखंड है। बता दें कि रिपोर्ट के अनुसार उत्तर बिहार में बिरानवे दशमलव एक फीसदी तो दक्षिण बिहार में छियासी दशमलव आठ फीसदी घरेलू बिजली उपभोक्ता है। वहीं अगर हम घरेलू उपभोक्ताओं को छोड़ दें तो उत्तर बिहार में शहरी उपभोक्ताओं मात्र सोलह फीसदी तो दक्षिण बिहार में उनतीस फीसदी है, जबकि ग्रामीण इलाकों में उत्तर बिहार में चौरासी फीसदी तो दक्षिण बिहार में इकहत्तर फीसदी उपभोक्ता है। इसके अलावा गैर घरेलू बिजली उपभोक्ताओं में उत्तर बिहार में छह फीसदी तो दक्षिण बिहार में सात दशमलव सात फीसदी है। औद्योगिक कनेक्शन में उत्तर बिहार में शून्य दशमलव छह फीसदी तो दक्षिण बिहार में एक फीसदी उपभोक्ता है। कृषि कनेक्शन में उत्तर बिहार में एक दशमलव एक फीसदी तो वहीं दक्षिण बिहार में चार दशमलव चार फीसदी कनेक्शन है। इसके अलावा अन्य श्रेणी में उत्तर बिहार में शून्य दशमलव दो फीसदी और दक्षिण बिहार में शून्य दशमलव चार फीसदी कनेक्शन है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में अभी एक करोड़ चौरासी लाख से अधिक बिजली उपभोक्ता हैं, जो वर्ष दो हज़ार पच्चीस तक बढ़कर लगभग दो करोड़ तक पहुंच सकते हैं। बिहार सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर एसके सिंघल ने किया ये दावा। एक अक्टूबर को बिहार में आयोजित हुई सिपाही भर्ती परीक्षा को लेकर ऐसी खबरें सामने आ रही हैं कि इस परीक्षा का पेपर लीक हो गया था और कई इस मामले में सेंटर से करीब 150 लोगों की गिरफ्तारी भी की गई है। वहीं इस मामले पर सिपाही भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष एसके सिंघल के द्वारा एक बड़ा दावा किया गया है। दरअसल उन्होंने बिहार सिपाही भर्ती में पेपर लीक हुए मामले को खारिज कर दिया है। उन्होंने कहा कि एक अक्टूबर को आयोजित हुई सिपाही भर्ती परीक्षा का पेपर लीक नहीं हुआ है। ये परीक्षा पूरी तरह से कदाचार मुक्त तरीके से आयोजित करवाई गई थी। आयोग की ओर से एक ऐसा डिवाइस तैयार किया गया है जो परीक्षा केंद्र पर ले जाने वाले सभी तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट के सिग्नल को ब्लॉक कर देता है। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे सिद्धार्थ चौधरी के बारे में। सिद्धार्थ चौधरी एक भारतीय उपन्यासकार है। उन्होंने 19 साल की उम्र में लिखना शुरू किया, बल्कि देर से। वे कहते हैं ज्यादातर लेखक 10 या उससे पहले की उम्र में लिखना शुरू करते हैं, लेकिन जल्द ही भारतीय और विदेशी प्रकाशनों में लघु कथाएं प्रकाशित करने लगे। बता दें कि सिद्धार्थ चौधरी patna में पले बड़े और उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ अंठानवे तक दिल्ली विश्वविद्यालय में अंग्रेजी साहित्य का अध्ययन किया। उनकी कहानियों का पहला संग्रह दीक्षा एट सेंट मार्टिस 2002 में अपार प्रशंसा के साथ प्रकाशित हुआ था। 2007 में उन्हें स्कॉटलैंड में स्टर्लिंग विश्वविद्यालय में Charles Wallace writer in residence fellowship प्रदान की गई। वह patna रफकट और डे स्कॉलर के लेखक है, जिसका उत्तरार्ध आंशिक रूप से विश्वविद्यालय में लिखा गया था और 2009 में मैन एशियन लिटरेरी पुरस्कार के लिए चुना गया था। वह वर्तमान में दिल्ली में रहते हैं और मनोहर बुक्स में संपादकीय सलाहकार के पद पर हैं।
राज्य के सभी प्लस टू स्कूलों में बहाल होंगे कृषि विषय के शिक्षक। बहुत जल्दी राज्य के हर जिले में पहली बार दो दो कृषि शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग की ओर से बिहार लोक सेवा आयोग को अधियाचना भेजा जाएगा। बता दें कि शिक्षा विभाग से मिली जानकारी के अनुसार राज्य के सभी अड़तीस जिलों के एक एक उच्च माध्यमिक स्कूल ग्यारहवीं और बारहवीं में कृषि विज्ञान की पढ़ाई होगी। इसकी प्राथमिकता जिला मुख्यालय में स्थापित उच्च माध्यमिक स्कूलों के चयन में दी जाएगी। ऐसे में यह जल्द ही तय हो जाएगी कि जिले के किस स्कूल में मालूम हो कि पूर्व से भी कई स्कूलों में कृषि विज्ञान की पढ़ाई चल रही है, लेकिन इनके लिए स्कूलों में कृषि शिक्षक नहीं है। ऐसे में अगर कृषि शिक्षकों की बहाली होती है तो इन शिक्षकों की कमी दूर हो सकेगी और पढ़ाई और भी बेहतर ढंग से हो सकेगी। patna से सासाराम तक जल्द शुरू होगा फोर लेन सड़क का काम। बहुत जल्दी प्रधानमंत्री गति शक्ति योजना के कारण patna से सासाराम तक कुल तीन हजार तीन सौ सत्तावन करोड़ रुपए की लागत से एक सौ उन्नीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबे ग्रीनफील्ड फोर लेन सड़क का निर्माण कार्य होने वाला है। इस बारे में एनएचएआई के क्षेत्रीय अधिकारी अवधेश कुमार के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि केंद्र सरकार के नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप के द्वारा इस फोर लेन सड़क के निर्माण को लेकर मंजूरी दे दी गई है, जिसके बाद अब पहले चरण के तहत चौहत्तर किलोमीटर रोड का निर्माण किया जाएगा और फिर दूसरे चरण के तहत पैंतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर सड़क का निर्माण किया जाएगा। बता दें कि सड़क के निर्माण होने से राज्य के कई जिलों को लाभ मिलेगा। इस सड़क से बिहार की राजधानी patna सहित अरवल, भोजपुर, सासाराम, rohtas की सड़कें जुड़ जाएंगी और साथ ही इसका जुड़ाव पूर्वांचल एक्सप्रेसवे के जरिए वाराणसी, प्रयागराज, लखनऊ और दिल्ली से होगा और दूसरी तरफ दिल्ली से कोलकाता को नई कनेक्टिविटी मिलेगी। मालूम हो कि इस फोर लेन सड़क का निर्माण कार्य दो हज़ार छब्बीस तक पूरा होने की संभावना जताई गई है। मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत इतने आवेदन हुए प्राप्त। बिहार सरकार के उद्योग विभाग के मुख्य सचिव संदीप पौंड्रिक के द्वारा बीते दिन एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री Udyami Yojana के अंतर्गत अंतिम तिथि तक दो लाख चौंतीस हजार एक सौ उन्यासी आवेदन प्राप्त हुए। ऐसे में अब लाभुकों का चयन आज यानी कि 3 अक्टूबर 2023 को प्रातः 10 बजे कंप्यूटराइज रैंडमाइजेशन यानी कि कंप्यूटर द्वारा लॉटरी के माध्यम से मंत्री उद्योग विभाग और चयन समिति के सदस्यों के समक्ष किया जाएगा। उन्होंने कहा कि चयन का लाइव वेब कास्टिंग भी किया जाएगा। लिंक आज प्रातः वेबसाइट पर उपलब्ध होगा और आज शाम तक चयनित लाभुकों की सूची जारी हो जाने की संभावना है। सभी आवेदकों को शुभकामनाएं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस योजना के लिए आवेदन की अंतिम तारीख को बढ़ाते हुए 2 अक्टूबर 2023 दोपहर 11 बजे तक निर्धारित किया गया था। nalanda निवासी मृणालिनी ने आर्म रेसलिंग चैंपियनशिप में हासिल की ये बड़ी उपलब्धि। 25 सितंबर से 1 अक्टूबर तक मलेशिया में आयोजित IFA 2023 world arm wrestling championship में बिहार के nalanda जिले हरनौत प्रखंड के चैनपुर निवासी मृणालिनी सिंह के द्वारा दिल्ली की टीम के साथ मिलकर देश और बिहार का नाम रोशन करने का काम किया गया है। बता दें कि इस चैंपियनशिप में दुनिया भर से कुल इकतीस देशों के द्वारा हिस्सा लिया गया था, जिसमें भारतीय टीम के द्वारा ओवरऑल मेडल टैली में दूसरा स्थान हासिल किया गया। इसमें मृणालिनी सिंह के द्वारा तिरसठ किग्रा में बाएं हाथ से लड़कर चौथा स्थान हासिल किया गया है। वहीं इसके अलावा दिल्ली की हिमानी ने बावन किग्रा महिला वर्ग में रजत पदक जीता, जबकि पूजा पिस्ट ने तिरसठ किग्रा में कांस्य पदक जीता। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मृणालिनी सिंह के द्वारा इसी साल 20 मई को नेशनल आर्म रेसलिंग मैच में सिल्वर मेडल जीता गया था। प्रदेश के उत्तर पश्चिम, दक्षिण पश्चिम के जिलों में बारिश की संभावना। बिहार में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। प्रदेश के कई जिलों में बारिश जैसे हालात बने हुए हैं। प्रदेश में हुई बारिश से किसानों के चेहरे पर खुशी देखने को मिल रही है। इधर विभाग की तरफ से बताया गया है कि दक्षिण पश्चिम मानसून की गतिविधियां बहुत अधिक सक्रिय होने के कारण कई राज्यों में मौसम का मिजाज बदल गया है। विभाग की माने तो पाँच अक्टूबर तक प्रदेश में बारिश होने की संभावना है। इस दौरान प्रदेश में तेज आंधी, पानी और ठनका गिरने की संभावना जताई गई है। वहीं तीन अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि प्रदेश के उत्तर पश्चिम और दक्षिण जिलों के एक या दो स्थानों में वज्रपात के साथ मेघगर्जन होने की संभावना है। वहीं पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण, बांका और jamui के जिलों में एक या दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना जताई गई है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी किया गया है। गोपालगंज में वाहन जांच के दौरान विदेशी शराब बरामद। बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कोई खास ज्यादा कमी देखने को नहीं मिल रही। उल्टा शराब तस्कर तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात करते हुए पाए जा रहे हैं। बता दें कि ताजा मामला गोपालगंज के गोपालपुर थाना क्षेत्र के डेरवा नहर पुल के पास का है, जहां पुलिस के द्वारा वाहन जांच के दौरान एक पिकअप से केले के अंदर छुपाकर रखे गए एक हजार आठ सौ चौरानवे पीस विदेशी शराब के टेट्रा पैक बरामद किए गए हैं और साथ ही दो तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान मोहम्मद इरफान और सतीश कुमार के रूप में की गई है। फिलहाल गिरफ्तार किए गए तस्कर के खिलाफ उत्पाद अधिनियम के तहत मामला दर्ज कार्रवाई की जा रही है। गया पहुंचे बागेश्वर सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। बीते दिन बागेश्वर धाम सरकार के नाम से विख्यात पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने विशेष चार्टर विमान से बिहार के गया जी पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर उनके भक्तों के द्वारा उनका जमकर स्वागत किया गया। इस दौरान भाजपा सांसद मनोज तिवारी भी वहां मौजूद रहे। बता दें कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के द्वारा गया आकर प्रसन्नता जाहिर की गई है। मालूम हो कि इस दौरान वे गया के तीन दिवसीय दौरे पर है, लेकिन इस दौरान वे कथा वाचन नहीं करेंगे और न ही किसी सार्वजनिक कार्यक्रम में भाग लेंगे। बागेश्वर धाम सरकार के निजी सचिव उपेंद्र सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बागेश्वर धाम के करीब सौ भक्त पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के निर्देशन में पिंडदान का कर्मकांड संपन्न करेंगे। बता दें कि मोक्ष व ज्ञान की धरती पर बाबा बागेश्वर धाम सरकार धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री पहली बार पहुंचे हैं। ऐसे में उनके आगमन से यहां के लोगों के बीच काफी उत्साह है।
दिल्ली पुलिस सीएपीएफ में एसआई भर्ती परीक्षा आज से, इन बातों का रखे ध्यान। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने कर्मचारी चयन आयोग की एसएससी एसआई भर्ती परीक्षा 2023 के लिए आवेदन किया था तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 3 अक्टूबर से इस परीक्षा की शुरुआत हो रही है, जो कि 5 अक्टूबर तक चलेगी। इस परीक्षा को लेकर एडमिट कार्ड पहले ही जारी कर दिया गया है, जिसमें कई दिशा निर्देश भी दिए गए हैं, जिसका पालन करना अभ्यर्थियों के लिए अनिवार्य है। ऐसे में इस परीक्षा में शामिल होने से पहले अभ्यर्थी कुछ बातों का ध्यान जरूर रखें। बता दें कि अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर अपनी एक मूल फोटो पहचान पत्र, प्रवेश पत्र और अपनी फोटो लेकर जाए। वहीं प्रवेश पत्र का अंतिम परिणाम तक सुरक्षित रखें, क्योंकि गायब होने की स्थिति में दोबारा रोल नंबर नहीं दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा के लिए पूरे देश भर में परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं, जिसमें बिहार के भागलपुर में एक केंद्र, गया में दो केंद्र, muzaffarpur में दो केंद्र, patna में दस केंद्र और purnea में एक केंद्र बनाए गए हैं। यह परीक्षा तीन पालियों में आयोजित की जा रही है, जिसमें पहली पाली सुबह नौ से ग्यारह बजे, दूसरी पाली साढ़े बारह से दो तीस बजे और तीसरी पाली शाम चार से छह बजे तक आयोजित की गई है। बिहार जाति आधारित गणना के आंकड़े जारी होने पर सीएम और डिप्टी सीएम का बयान। बीते दिन बिहार में हुई जाति आधारित गणना की रिपोर्ट जारी किए जाने के बाद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर लिखा गया है कि गांधी जयंती के शुभ अवसर पर बिहार में कराई गई जाति आधारित गणना के आंकड़े प्रकाशित कर दिए गए हैं। जाति आधारित गणना के कार्य में लगी हुई पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई। जाति आधारित गणना से न सिर्फ जातियों के बारे में पता चला है, बल्कि सभी की आर्थिक स्थिति की जानकारी भी मिली है। इसी के आधार पर सभी वर्गों के विकास एवं उत्थान के लिए अग्रतर कार्रवाई की जाएगी। बिहार में कराई गई जाति आधारित गणना को लेकर शीघ्र ही बिहार विधानसभा के उन्हीं नौ दलों की बैठक बुलाई जाएगी तथा जाति आधारित गणना के परिणामों से उन्हें अवगत कराया जाएगा। वहीं तेजस्वी यादव के द्वारा कहा गया कि कम समय में जाति आधारित सर्वे के आंकड़े एकत्रित एवं उन्हें प्रकाशित कर बिहार आज फिर एक ऐतिहासिक क्षण का गवाह बना। दशकों के संघर्ष ने एक मील का पत्थर हासिल किया। इस सर्वेक्षण ने न सिर्फ वर्षों से लंबित जातिगत आंकड़े प्रदान किए हैं, बल्कि उनकी सामाजिक आर्थिक स्थिति का भी ठोस संदर्भ दिया है। अब सरकार त्वरित गति से वंचित वर्गों के समग्र विकास एवं हिस्सेदारी को लेकर इन आंकड़ों के आलोक में सुनिश्चित करेगी। जाति गणना रिपोर्ट पर गिरिराज सिंह का बड़ा हमला। बीते दिन बिहार में हुई जाति आधारित गणना का सर्वे रिपोर्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में अब इस पर राजनीतिक बयानबाजी भी शुरू हो गई है। इसी कड़ी में अब केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा भी जमकर हमला बोला गया है और जाति गणना सर्वे रिपोर्ट पर सवाल खड़े किए गए हैं। उन्होंने कहा कि जातीय गणना की जगह लालू और नीतीश के तैंतीस साल की सरकार जॉब रिपोर्ट सौंपनी चाहिए। उन्होंने कहा कि आज जहां लोग चांद पर जा रहे हैं, वहीं लालू और नीतीश कुमार की सरकार जातीय गणना कराकर जनता की आंखों में धूल झोंकने का काम कर रही है। इसके साथ उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी के द्वारा हिंदू पर किए गए ट्वीट को लेकर कहा कि जो लोग आज तक अपने दादा के मजार पर झांकने गए वो आज हिंदू पर बात कर रहे हैं। वोट बैंक के लिए हिंदू को मोबिलाइज करने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये वही राहुल गांधी हैं जो विदेश में जाकर भारत की शिकायत करते हैं।
तेज प्रताप यादव ने निकाली साइकिल यात्रा। बीते दिन गांधी जयंती के अवसर पर बिहार सरकार के मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा अपने 10 सर्कुलर आवास से अपने दर्जनों समर्थकों के साथ साइकिल यात्रा के माध्यम से पटना के कदम कुआं इलाके के चरखा समिति पहुंचे, जहां उन्होंने सबसे पहले वृक्षारोपण किया और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि उनकी शारीरिक सेहत का राज साइकिलिंग करना है। उन्होंने कहा कि पर्यावरण बचाने के लिए मेरे द्वारा जो अभियान शुरू किया गया है वह राजनीतिक कार्यक्रम है। ऐसे में इसमें कोई भी व्यक्ति शामिल हो सकता है, फिर चाहे वह बीजेपी का नेता हो या किसी अन्य दल का। उन्होंने कहा कि पर्यावरण बचाने की इस मुहिम में सभी लोग शामिल हो सकते हैं। विश्व कप 2023 से पहले आईसीसी ने बदला नियम। क्रिकेट के सबसे बड़े महाकुंभ वनडे वर्ल्ड कप 2023 की शुरुआत 5 अक्टूबर से भारत में होने जा रही है और इसका अंत 19 नवंबर अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में होगा। ऐसे में इस विश्व कप में कई नियम भी बदले नजर आएंगे। इसमें सबसे पहला जो नियम बदला गया है वो है सुपर ओवर के बाद बाउंड्री काउंट का नियम। दरअसल यह नियम कुछ ऐसा था कि सुपर ओवर के बाद भी अगर मुकाबला टाई होता था तो जिस टीम ने सबसे ज्यादा बाउंड्री लगाई होती थी उसे विजेता घोषित कर दिया जाता था। लेकिन अब अगर सुपर ओवर टाई होता है तो उसे तब तक आगे बढ़ाया जाता रहेगा जब तक उस मुकाबले का नतीजा नहीं निकल जाता। दूसरा जो नियम बदला गया है वो है सॉफ्ट सिग्नल का। आईसीसी ने हाल ही में इसी साल जून में सॉफ्ट सिग्नल के नियम को बदल दिया था। इसके मुताबिक सॉफ्ट सिग्नल को पूरी तरह खत्म कर दिया गया है, जिससे कि वर्ल्ड कप में प्लेयर्स इससे राहत महसूस करेंगे। वहीं इस विश्व कप में बदले गए जो सबसे खास नियम है वो है बाउंड्री की सीमित दूरी। बाउंड्री छोटी होने की वजह से गेंदबाजी टीम पर ज्यादा दबाव आता है, उनके पास कुछ करने के लिए खास नहीं बचता है। ऐसे मैदानों पर ज्यादा से ज्यादा रन बनते हैं। ऐसे में इस बार आईसीसी ने नियम बनाया है कि सभी मैदानों की कम से कम दूरी 70 मीटर होगी। बिहार के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। मैसूर पर ब्रिटेन ने 1831 को कब्जा किया। पहले मराठी संगीत नाटक संगीत शाकुंतला का 1880 को पुणे में मंचन किया गया। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को उन्नीस सौ सतहत्तर में भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया। भारत की सबसे लंबी दूरी की ट्रेन हिमसागर एक्सप्रेस कन्याकुमारी से जम्मू तवी के लिए उन्नीस सौ चौरासी में रवाना की गई। कोलकाता में पहला और दुनिया के दूसरे टेस्ट ट्यूब बेबी का जन्म उन्नीस सौ अठहत्तर में हुआ। भारत ने उन्नीस सौ चौरानवे में सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्यता के लिए औपचारिक रूप से अपना दावा पेश किया। गीत सेठी ने उन्नीस सौ बानवे में विश्व पेशेवर बिलियर्ड्स चैंपियनशिप जीता। टाटा मोटर्स के चेयरमैन रतन टाटा ने 2008 में सिंगूर से नैनो कार परियोजना अन्यत्र ले जाने की घोषणा की। भारत के पैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा का जन्म उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। भारतीय फिल्म निर्देशक जेपी दत्ता का जन्म उन्नीस सौ उनचास में हुआ। उड़ीसा के समाज सेवी और सार्वजनिक कार्यकर्ता लक्ष्मी नारायण साहू का जन्म अठारह सौ नब्बे में हुआ। भारत की पहली महिला स्नातक और पहली महिला फिजिशियन कादम्बनी गांगुली का निधन उन्नीस सौ तेईस में हुआ। प्रसिद्ध न्यायविद, अधिवक्ता और शिक्षा शास्त्री अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर का निधन उन्नीस सौ तिरपन में हुआ। भारतीय लेखक एम एन विजयन का निधन दो हज़ार सात में हुआ।
वायरल खबर में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे डिजिटल इंडिया मिशन के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि संज्ञान में लाया गया है कि ministry of electronics and IT की कोई तमिलनाडु में डिजिटल इंडिया मिशन के नाम पर लोगों को नौकरी के ऑफर दे रहा है और प्रशिक्षण के लिए पैसे जमा करने के लिए कह रहा है। इन पत्रों में भ्रामक रूप से डिजिटल इंडिया का लोगो और टैगलाइन समान है। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि कृपया ध्यान दें कि MEITY या डिजिटल इंडिया कॉरपोरेशन जनता से ऐसे किसी फंड की मांग नहीं करता है। ये दस्तावेज नकली है और लोगों को गुमराह करने और धोखा देने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। प्रमाणिक रिक्त घोषणाओं के लिए हमेशा प्रमाणिक digital India website H T T P colon slash slash digital India dot G O V dot in या M E I T Y website H T T P colon slash slash M E I T Y dot G O V dot in देखें। व्हाट्सएप में जल्द मिलेगा फोटो, वीडियो और जीआईएफ के लिए ये ऑप्शन। व्हाट्सएप एक नए फीचर पर काम कर रहा है जो चैटिंग एक्सपीरियंस को बदलेगा। दरअसल कंपनी चैट के अंदर फोटो, वीडियो और जीआईएफ को ओपन करने के दौरान रिप्लाई फीचर पर काम कर रही है। इस अपडेट की जानकारी व्हाट्सएप के डेवलपमेंट पर नजर बनाए रखने वाली वेबसाइट डब्ल्यू ए बीटा इन्फो ने शेयर की है। फिलहाल ये अपडेट कुछ बीटा टेस्टर्स के पास उपलब्ध है। आने वाले समय में कंपनी इस अपडेट को सभी के लिए लाइव कर सकती है। फिलहाल ऐप में होता यह है कि जब आप चैट के दौरान कहीं फोटो, वीडियो या जीआईएफ को खोलते हैं तो उसमें रिप्लाई का ऑप्शन नहीं आता। यानी अगर आप सामने से भेजी गई कोई फोटो या वीडियो पर रिप्लाई करना चाहते हैं तो आपको फोटो को स्वाइप कर उस पर रिएक्ट या रिप्लाई करना पड़ता है। कंटेंट को ओपन करने पर फिलहाल कोई ऑप्शन मिलता। वंदे भारत में सीनियर सिटीजन और दिव्यांगजनों को मिलने वाली है ये सुविधा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार सीनियर सिटीजन और दिव्यांगजनों को ट्रेन में सफर करने के दौरान किसी प्रकार की कोई परेशानी न हो, इसको लेकर हाल ही में इंडियन रेलवेज के द्वारा व्हीलचेयर का इस्तेमाल करने वाले सीनियर सिटीजन की सुविधा के लिए ट्रेनों में रैंप बनाने का फैसला लिया गया है, जिससे कि दिव्यांगजनों और सीनियर सिटीजन को काफी सहूलियत मिलेगी। उन्होंने बताया कि रैंप तैयार रखने को लेकर एक अलर्ट तैयार किया जा रहा है और संबंधित रेलवे स्टेशन को भेजा जा सकता है। इस सुविधा को जल्द ही वंदे भारत ट्रेन में मुहैया कराया जाएगा और फिर बाद में सभी ट्रेनों में भी इसका उपयोग शुरू किया जाएगा। उन्होंने कहा कि रैंप के परीक्षण के दौरान यात्रियों से मिली प्रतिक्रिया बेहद सकारात्मक और उत्साहवर्धक थी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में जी बीस सम्मेलन में किसको स्थायी सदस्यता मिली है? Option A Europe, option B उत्तरी America, option C Australia, option D अफ्रीकी यूनियन।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी अफ्रीकी यूनियन। अगला सवाल, हाल ही में किस देश ने लगातार दूसरी बार विश्व के सर्वश्रेष्ठ देश का खिताब जीता है? Option A Japan, option B Switzerland, option C Bhutan, option D India. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी स्विट्जरलैंड। अगला सवाल, घोघा झील कहाँ स्थित है? ऑप्शन ए गया में, ऑप्शन बी katihar में, ऑप्शन सी kishanganj में, ऑप्शन डी बांका में। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी katihar में। अगला सवाल, उत्तरी बिहार की सबसे पूर्वी नदी कौन है? Option A Kamla, option B Bagmati, option C Mahananda, option D Budhi Gandak. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी महानंदा। अगला सवाल, बिहार में कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण करती है? Option A Gandak, option B Kosi, option C Bagmati, option D Phalgu. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी कोसी। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, उमेश ऋषदेव, भान प्रकाश मौर्य, दीपू कुमार, खुशी शर्मा, कपिल देव शाह, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो, गोनर शर्मा, मंडल विजेश, प्रयाग सिंह, दीपक कुमार, राजीव कुमार, मंटू कुमार, सुरेंद्र शाह, अभय पटना, चंदन कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, जाति गणना के रिपोर्ट जारी होने पर आपकी क्या राय है और ये लोगों के लिए किस तरह से फायदेमंद होगा? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना न भूलें। धन्यवाद।